हमारे यूटीब चैनल चाया मिस्रा की रसोल में तो आज की रेस्पी क्या है आपको देखिएगा और पसंद आती तो लाइक करिएगा सस्क्राइब करिएगा तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो यह देखिए गायस हमें पुरन पोली पहले बनाई थी वह आपनों को क काफी पसंद आई मगर हमने एक चीज सोची कि जो लोग विगनर हैं उनको भाड़ना बिल्कुल भी नहीं आता है उन्हें जो रोठी बेलनी नहीं आती है तो वह कैसे बनाएं खास तर से वह बच्चे जो होस्टेल में रहते हैं मगर खाना अपना घर में बनाना चाहते है आगर पूरण फूली खाएंगे तो वह कैसे बनाएं कैसे खाएं तो उनको दिक्कत होती होगी तो चलिए आज नए ट्रिक्ष लेकर आएं तो देखिए इसको हमने ब्राइंड को भीगो कर रख दिया था दो भंटे के लिए ब्राइंगे नहीं बनाएंगे आज हम बनाएं आगे बैटर से पौरली तो देखिए कैसे बनाना है इस तरह से हमने ले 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 लेना है दाल और अच्छे से मिक्सी के जाय में डाल देना है सौंफ ले लेनी है वो भी डाल देनी और इसको ग्रैंड कर लेंगे अभी दरदरा ग्रैंड हुआ है मगर क्या करना है इसमें हम बाल की जगा चीनी भी ले सकता है अगर आपके पास गुड नहीं है तो आप चीनी ले लीजिए का इस तरह से इसमें डाल कर हम गुड को पीस लेंगे जिसे पानी की महत्रा हमें थोड़ा कम लगेगी यहें थोड़ा सा में पानी डाल दिया है तीन से चार स्पून के करीब और अब इसे हम ग्राइंड करेंगे तो देखे किस तरह से लिक्विटी फॉर्म में हो गया है गुडबी पिसकिया साथ में और सौफ और दाल भी पिसके अच्छे सबारी इसको निकाल लेंगे इसमें से अब देखे थोड़ा सा पानी हम ले लेंगे अपनी इसी मिक्सी के जा पीस कर दिया है देख सकते हैं एक बहुल डाल थी एक बहुल में आटा ले arena तो इस तरह से मिक्स करेंगे अच्छे से यह देख सकते हैं तो यह तकर सकते हैं तो यह देखिए से कंसंटनसी हो चुकी है तो इसको अच्छे से डग कर रख देंगे 15-20 मेट के लिए जिससे की आंटा और दाल एक सारी की सारी फूल जाए दिखने लगें अच्छे से आंटा हमारा फूल चुका है इसमें और थोड़ी सी हल्दी पावडर डाल देंगे कोई जरूरी नहीं है कि आप डाले ही हमारा जो गुड़ था वह ब्लैक कलर था थोड़ा सा था पुराना गुड़ था इसमें से आपको हमें हाल्दी डालनी पड़ी आप चाहें तो ना भी डालने कोई दिकत नहीं तो देखें नमक डाल देंगे इसमें थोड़ा सा और थोड़ा सा थिक लग रहा है बैटर तो थोड़ा सा पानी भी एड़ करेंगे यह जब हमने रख दिया था इसको फूलने के लिए पद्रामेट के लिए तो यह थिक हो गया थोड़ा सा थोड़ा सा ही पानी लेंगे आप देख सकते हैं ग्लास में कितना पानी लिया है यह देखें चार से पांच स्पून पानी और भी स्पून को अटाएं गूर्वार डटर लेगे लेंगे लेंगे लें तो से मिक्स करेंगे यह देखें अच्छे से मいき्स कर देंगे इसके तरह से तो यह क्या होगा थोड़ा सा और भ५ोल जाएगा का यानिसके अंदर और होजगी और लिचातर करत का पानी ब्रथा भी झ चैना नहीं करना पर नपर आयल लगाना आइरन का पेन भी ले सकती है जोग कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि यह किस पर लेती तो उस पर आयल की मातरा कम लगती तो देखे यह देखिया बस इस तरह से कुछ नहीं करना बैटर इतना ज्यादा सौफट था इतना ज़ादा रणिंग कंसंटेंसी थी तवे को थोड़ा सा इधा उदर करेंगे तो बैटर अपने आप से ले लेगा इस तरह से देखे तो देखे दो सेकेंड लगा है ड्यक कर पकाने के लिए उसके बाद ऊपर से ओएल लगा देंगे घी जो भी जिसमें भी आप बना बनाना बताएंगे. अगर बच्चों गरा को टिफिन में में देना है ये खास तोर से घर की हाouse wife के लिए है. बच्छे मॉर्णिंग में श्कूल जाते हैं, husband आफिस जाते हैं तो उन कैसे क्या नास्टा बना कर दें, बच्चों को कैसे दें, बना कर के तो ये बहुत काफी अच्छा worship भी नहीं रहाएग काफी अच्छा ही जाली दिख रही है इस ऐए है इस एक घ्रण कहीज में और भी काथ कर दोपना जांगा ठोपता नहीं है काफी अच्छापियन नहीं and inside and from out from the odpow कोई नानुकुर नहीं कर सकता कि अच्छा है या कुछ तो देखे एक साथ हम कई बना लेंगे यह देखे अब जो चोटे बच्छो को टिफिन में देना होता है तो छोटी चोटे बनाते हैं तो एक ही पैन पर देखे तीन बनकर तयार होगा है आप चाहें तो आप चार भी बन देखे नहीं को दिखाने होगे मगर थोड़ा सा हमने दूर दूर डाला जिसे यह फूले तो एक में चिपके नहीं यह देख सकते हैं तो एक बार में तीन बन जाएंगे तो आप सोचिए कि अगर बच्छों को आप दो देते होंगे ना तो दो एक्स्ट्रा ही बन जाएंग बहुत हो जाता है यह देखे इस तरह से बना करके हम तयार करेंगे यह देखे आइस तो आप लोगों को याद दिला दें अगर हमारी रेस्पी पसंद आ रही हो तो प्लीज लाइक सेस्क्राइब और शेर करिएगा कमेंट ज़रूर करें आप अपनी रेस्पी भी बता सकते जिसे कि हमको थोड़ा सा हाल्फ हो जाएगी बनाने में तो यह देखे बन कर तयार है चोटू से चोटू अपने इसको आप चीले भी बोल सकते हैं ऐसा नहीं है आप आटे और चैने की दाल के चीले भी बोल सकते हैं तो यह देखे रखा हुआ कितना सॉफ्ट है तो अगर ह पूछते हैं तो मिलते हैं नेक्स डे नेक्स वीडियो साथ बबाई